हेलो एवरिवन मैं मास्टर हेमलता आज मैं लेके आई हूँ आप लोगों के लिए जीबू सिंबल्स यह वर्क्षोप मैं आज से स्टार्ट कर रही हूँ इसमें डेली एक वीडियो आपको मिलेगी फाइफ टू सिक्स पीम के बीच में तो इसके सिंबल सीखने से पहले हम थो करते हैं बिना एटूनमेंट के वह यह जीबू सिंबल्स हैं वैसे हम जब एंजल से बात करते हैं तो भी वह हमारी है ऐसा नहीं लेकिन एक लैंग्वेज होती है एक लैंग्वेज होती है हमारी उनसे बात करने कि आप किस चीज़ की हल्प मांग रहे हैं यह बताने के healing चाहिए यह बताने के लिए love का special symbol होता है prosperity के लिए अलग symbol होता है तो इस तरह से इस workshop में आपको 80 symbols सीखने को मिलेंगे जो आपकी maximum problems में help करेंगे तो यह एक language है angels से बात करने की इस symbols के थूरू जिस तरह से आप omm है या आपके स्वस्तिक है इस तरह की symbols क्यों बनाते है कुछ motive होता है उसके पीछे कि उसको बनाने से हमारे आप shop चालू करते हैं अपना काम चालू करते हैं उस पे स्वस्तिक बनाते हैं क्यों बनाते हैं कि उसमें prosperity है तो यानि कि यह language है universe से बात करने की एंजल से बत तो इसी तरह से हर चीज के लिए हमारे पास सिंबल्स हैं और इन सिंबल्स में हमें अटून्मेंट की ज़रूरत नहीं होती है अब हम ये बात करते हैं कि इस zimbles की हेलप हम किस तरह से ले सकते हैं बहुत इजी है इन से pareil इन से यह प्लेना सबसे पहले बात यह है कि हमें एक तो विश्वास होना जरूरी है किसी भी चीज का result पाने के लिए हमें विश्वास होना जरूरी है दिनीयो एकदम से आज आपने यह देखा और आपको विश्वास हो गया, यह भी थोड़ा मुश्किल होता है कई लोगों के लिए एकदम से विश्वास करना, तो विश्वास करने के लिए, जैसा कि हम मैट्स की प्रॉब्लम्स में लेते हैं, कि किसी चीज को किसी चीज के को प्रूब करने के लिए, पहले हम उसको लेट करते हैं, इस तरह हैं कि हम जो प्रॉब्लम्स में सोल लाजा करते यह थिक है, मान लेते हैं, तो हमें पहले अपने विश्वास को बनाने के लिए, मानना पड़ेगा, कि इस चीज को आप मान ले facts, तभी वह प्रूव हो गया कि मैं यह सि कि इस सिंबल से हैप मिलती है उसके बाद हम आगे का question solve करेंगे और जब एक बार आपको विश्वास आजाएगा तो फिर वो मानना नहीं पड़ेगा वो तो अपने आप ही result निकलने लगेंगे अब हम देखते हैं कि इन सिंबल्स की help हम किस तरहें से ले सकते हैं कैसे इन सिंबल्स को हमें कहां पर कैसे ड्रॉव करना है इन सिंबल्स का प्रयोग आप अपने हाथ लेफ्ट हैंड साइड पर बना सकते हैं या फिर किसी गलास पर बना कर उसमें water रखकर उसे चार्ज कर सकते हैं या एक पेपर पे ड्रॉव करकर उसे अपनी पॉकेट में रख सकते हैं पर्स में पॉकेट में या कई लोग अपने लॉकेट में बनवाते हैं उसका ही लॉकेट होता है या टैटू बनाते हैं टैटू से ही होता है कि वो पर्मानेंट हो जाता है मेहंदी में बना सकते हैं मेहंदी से दो-तिन दिन रहता है ब्रेसलेट्स पर बना सकते हैं ब्रेसलेट उसी शेब के बना सकते हैं वॉल पर लगा सकते हैं जिस रूम में आप बैठते हैं उसकी वॉल पर लगा सकते हैं जिससे की सामने दिखता रहे हमेशन रिलेटेड बुक्स में जैसे की चेक बुक है आपकी अगर आप स्टडी के लिए कर रहे हैं तो कोर्स की बुक से तो कल से आपको रोज एक सिम्बल सिखाऊंगी मैं कि उसे कैसे ड्रॉ करने और वो किस चीज के लिए है ये पूरे 80 सिम्बल आएंगे के अगर आपको किसी सीज के लिए स्पेशली सिम्बल चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं जिस चीज के लिए सिम्बल का कमेंट ज्यादा होगा मैं उस सिम्बल को पहले देदोंगे बाकि आएंगे तो 80 सिम्बल में सभी तो कल से 5-6 के बीच में आपको ये कहीं बंटना दो कि साइप और में नहत आ सकतरी किसे हुड़ से और रभ जगे यह सीन जाना हुड़ एपी दोर रभा में अजय कर दोर नहते हैं और हुड़ जगे लगी एटोर कि अएय। झाल झाल झाल